दोस्तों, हमारे जीवन में डर, भय और शंकाएँ कब आती हैं? जब हमारा विचार प्रबल नहीं होता, जब हमारे विचारों में परिपक्वता नहीं होती है, जब हमारे विचारों में प्रबलताएँ नहीं होती। जब आपका विचार प्रबल होगा और आपके विचारों में परिपक्वता होगी तो निश्चित मानिए आपके जीवन में डर और भय ये दूर हो जाएँगे, वो आपके पास आएँगे नहीं। विचारों का वेग इतना तेज होता है, विचारों में प्रबलताएँ इतनी तेज होती हैं कि व्यक्ति के जीवन को बदल देती हैं, व्यक्ति के जीवन को बदलने का काम करती हैं। अपराधी से अपराधी व्यक्ति, डाकू से डाकू व्यक्ति अपने जीवन को विचारों के प्रवाह से बदल देता है, उनका जीवन बदल देता है। एक बार गौतम बुद्ध जा रहे थे अपने शिष्य के साथ, एक गाँव के पास पहुँचे। गाँव के लोगों ने गौतम बुद्ध को रोक लिया, बोला कि संन्यासी उधर मत जाओ। बोले क्यों? बोले यहाँ बहुत बड़ा डाकू रहता है उंगलीमाल, जिसने प्रण किया है, जिसने संकल्प किया है कि एक हजार लोगों का वध करके उसकी उंगली को अपने कंधे में, अपने गले में लटकाना है। गौतम बुद्ध ने कहा कि तब तो मैं जाऊँगा, अगर तुमने नहीं बताया होता तो शायद मैं रास्ते को बदल देता, लेकिन अब तुम लोगों ने अगर मुझे बता दिया है तो मैं उसी रास्ते से जाऊँगा। गाँव के लोगों ने कहा कि मारे जाओगे, पूरे गाँव में आतंक है, आसपास के लोगों में आतंक है, उंगलीमाल इतना खतरनाक डाकू है कि लोग यहाँ से गाँव छोड़कर जाने लगे हैं, घर छोड़कर जाने लगे हैं, तुम बच नहीं पाओगे। गौतम बुद्ध ने कहा कि नहीं, मैं जाऊँगा। और गौतम बुद्ध आगे की ओर बढ़ गए। गौतम बुद्ध जब आगे जाते हैं तो देखते हैं कि थोड़ी देर बाद अंगुलीमाल तलवार लेकर उनके सामने खड़ा होता है। वो कहता है कि ये संन्यासी रुक जाओ। गौतम बुद्ध कहते हैं कि मैं तो जाने कब का रुक गया हूँ, अब नहीं रुकने वाला। उसने बोला कि मैं तुम्हारा वध कर दूँगा, मैं तलवार से तुम्हारी गर्दन धड़ से अलग कर दूँगा। गौतम बुद्ध ने कहा कि मुझे कोई डर नहीं, मुझे कोई भय नहीं। अंगुलीमाल भयभीत हो गया, डर गया और उसने सोचा कि ये कैसा संन्यासी है, मेरे तो मुझसे तो हर कोई डरता है, मुझसे तो हर कोई भयभीत है, और ये संन्यासी व्यक्ति मुझसे डर ही नहीं रहा, मुझसे भयभीत नहीं हो रहा है। अंगुलीमाल ने कहा कि अगर अब की तुमने कदम बढ़ाया तो तलवार से तुम्हारी गर्दन अब अलग कर दूँगा। गौतम बुद्ध आगे बढ़ते चले गए, आगे बढ़ते चले गए। फिर उसके बाद गौतम बुद्ध ने उससे कहा कि तुम्हारी इतनी ताकत है, तुम्हारा इतना बड़ा आतंक है, तो मेरा एक छोटा सा काम कर दो, मैं तुम्हारी परीक्षा लेता हूँ और उसके बाद से मैं जान जाऊँगा कि तुम सबसे बड़े ताकतवर व्यक्ति हो, तुम सबसे बड़े ताकतवर इंसान हो। अंगुलीमाल ने कहा कि क्या करना है। गौतम बुद्ध ने कहा कि वो सामने एक पेड़ दिखाई दे रहा, उस पेड़ की टहनी काटकर तुम्हें लानी है। अंगुलीमाल ने बहुत तेज से ठहाके लगाए और बोला, छोटा सा काम कह रहे हो, अगर मुझे बताते कि पेड़ को काटना है तो मैं पेड़ को जड़ से काट देता, वो टहनी क्या बात है, टहनी तो दो मिनट में काट के ले आ रहा हूँ। अंगुलीमाल उधर गया और जाने के बाद उसने पेड़ की टहनी काटी और गौतम बुद्ध के पास लेकर आया। गौतम बुद्ध मुस्कुराए और मुस्कुराने के बाद बोले कि अंगुलीमाल, अब जाकर इस टहनी को उसी पेड़ में उसी तरह से लगाकर आओ।
गौतम बुद्ध की बात को सुनकर अंगुलीमाल फिर मुस्कुराया और बोला कि तुम बेवकूफ़ हो संन्यासी, अब ये टहनी उस पेड़ में कैसे लगेगी? जिस प्रकार से लगी हुई थी उस प्रकार से तो नहीं लगने वाली। गौतम बुद्ध ने कहा कि दुनिया में काटना बहुत आसान है, जोड़ना बहुत मुश्किल है। तुम काटते चले जा रहे हो, काटते चले जा रहे हो, लेकिन तुम जोड़ नहीं पा रहे हो। तुम्हारी अगर ताकत होती, तुम्हारी अगर शक्ति होती, तुम्हारी अगर अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत होती तो तुम लोगों को जोड़ने का काम करते। इसी के बाद से गौतम बुद्ध के विचारों को सुनकर उंगलीमाल का जीवन बदल गया। उंगलीमाल ने अपने जीवन को परिवर्तित कर दिया। दोस्तों, ये विचारों की ताकत थी, ये विचारों की प्रबलता थी। उंगलीमाल गौतम बुद्ध के पीछे चला गया और गौतम बुद्ध का शिष्य बन गया और जिन लोगों पर उसने अत्याचार किया था, जिन लोगों पर उसने अपराध किया था, उन लोगों की सेवा में वो उसने अपना जीवन लगा दिया। दोस्तों, विचार की प्रबलताएं और विचार के वेग इतने आपने देखे कि उंगलीमाल जैसा डाकू भी उसका जीवन बदल गया। इसलिए आप अध्ययन करिए, आप पढ़िए और आप अपने विचारों को प्रबल बनाइए, परिपक्व बनाइए, मजबूत बनाइए। निश्चित मेरा दावा है कि आपके को कभी जीवन में डर नहीं लगेगा। मेरा दावा है कि आपको कभी भय नहीं लगेगा, शंका नहीं लगेगा, शंका नहीं लगेगी। दोस्तों, हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिए। नमस्कार।